क्या आपको पता है डिस्क ब्रेक्स पर ये छेद क्यों होते हैं? दोस्तो पहले के समय पर डिस्क ब्रेक्स पर कोई भी छेद नहीं हुआ करते थे और जब भी वहाँ रोखने के लिए ब्रेक का उप्योग किया जाता था तब ये प्लेट बहुत ज़्यादा गरम हो जाती थी जिससे कि अगर कोई वेक्ती से चूता था तो उसके हाथ तक जल जाता था और कई बार ज़्यादा गरम होने की वज़े से ब्रेक्स काम भी नहीं कर पाते थे उसके बाद पतले डिस्क ब्रेक्स बनाए गए लेकिन ज़्यादा समय तक ब्रेक का इस्तमाल करने से वो पिगल कर गाड़ी से अलग हो जाते थे उसके बाद ये आइडिया लगाया गया कि क्यों ना इन ब्रेक्स पर छोटे छोटे छेद किये जाए और ये जब आइडिया इंप्लिमेंट किया गया तो ये कामियाब हुआ क्योंकि इन डिस्क में छेद होने के कारण इसमें से हवा आर पार जाने लगा और ये अब गरम भी नहीं होता था जिसकी वज़र से ब्रेक्स ज्यादा समय तक चलने लगा